गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हैं भाई आप लोग? चले यार करें आज की class start. Okay, Anshika Singh hello, Vanshika Singh good evening, good evening, good evening, good evening. चलिए बच्चों, आज यार अभी body fluid and circulation ही हमारा टॉपिक कंटिन्यूएशन में है। लास्ट क्लास में आपको हार्ट का स्ट्रक्चर डिस्कस किया गया था, अभी उसी में हमें आगे कंटिन्यूएशन में आते हैं। Karan Chauhan good evening, good evening, good evening. चलिए यार, मैं Asif Tyagi master teacher zoology, और यहाँ पे Srishti Das good evening, Karan Chauhan yes. अभी यार यहाँ पे चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। यहाँ पे यार ये हमारा फ्लो चल रहा है। आज यार हम लोग लेक्चर 6 पे हैं, थर्सडे का मतलब ये 6 टू 7। एंड यहाँ पे यार नेक्स्ट अगर हम लोग लें तो नेक्स्ट यार ये टेलीग्राम ग्रुप का आता पता लिखा हुआ है कुछ। ये टेलीग्राम ग्रुप पे अगर NEET VEDA में जुड़ते हैं आप लोग तो फिर ये असाइनमेंट्स या फिर ये सेक्शन की अपडेट या टीचर के साथ इंटरेक्शंस के चांसेस आप लोगों को मिलते रहते हैं। Anshika good evening. एंड यहाँ पे यार ये बॉडी फ्लूइड circulation टॉपिक चल रहा है, लेक्चर नंबर 6 पे हम लोग पहुंच चुके हैं। एंड यहाँ पे यार ये कुछ मालविका सोनी जी ने इस टॉप, आ, मतलब सेक्शन को डिजाइन कर रखा है। एनीवे यहाँ पे अनाया भी आ चुके हैं, गुड इवनिंग बेटा। चलिए origin and conduction of heart beat के लिए अभी यहां पे यार हम बाद में पढ़ेंगे क्या लिखा हुआ है। पहले काम करते हैं यार, थोड़ी स्लाइड लेके हम लोग चीजों को एक्सप्लेन करें आपको। अगर हम यार यहां पे चीजों को आपको इलेबोरेट करें तो फंडा हमारे पास ये है कि अगर हमने यार ये कल जो स्ट्रक्चर बनाया था उसी को अगर हम लोग रेप्लिकेट करके बनाए तो हमारे पास बच्चों ये स्ट्रक्चर, ये हार्ट का स्ट्रक्चर, ठीक है, इस हार्ट के स्ट्रक्चर के हिसाब से ये कुछ हमने इसके चैम्बर्स आपको दिखा दिए, ये कुछ आउटलाइन हमारे हार्ट के चैम्बर्स की आ गई। अब बच्चा लोगों यहां पे एक चीज ये ध्यान रखिए, ये राइट एट्रियम में अपर राइट कॉर्नर में, राइट एट्रियम के अपर राइट कॉर्नर में ये जो ब्लैक डॉट दिखाया है ये कुछ नहीं है, ये कार्डियक मसल्स ही है जो कि एक स्पेशल काम के लिए मॉडिफाई हो गई है, ये हार्ट बीट को ओरिजिनेट करने के लिए मॉडिफाई हो गई है। क्या स्ट्रक्चर है भाई? ये स्ट्रक्चर ऐसे नोड है जो कि किसका, कार्डियक मसल्स का मॉडिफिकेशन है, हार्ट बीट को ओरिजिनेट करने के लिए मॉडिफाई हुआ है। इधर एक और नोड है भाई, हमारे हार्ट में दो नोड है, दूसरी नोड का नाम एवी नोड, दूसरी नोड का नाम एवी नोड। अब एवी नोड के बाद स्ट्रक्चर जो स्टार्ट हो जाता है उसको बोलते हैं हम लोग एवी बंडल, एट्रियोवेंट्रिकुलर बंडल, या फिर एट्रियोवेंट्रिकुलर बंडल के अलावा इसको और बोलते हैं हम लोग बंडल ऑफ हिस। हिस यहां पे साइंटिस्ट का नाम जिन्होंने इसको डिस्कवर किया।
अब इसकी एक ब्रांच तो आ रही है ये, ये राइट ब्रांच है बंडल ऑफ हिस की, और एक ब्रांच आ रही है ये, ये लेफ्ट ब्रांच है बंडल ऑफ हिस की। और ये वेंट्रिकल की वॉल में, अगर आप लोग थ्री डी में सोच पा रहे हो, ये वेंट्रिकल की वॉल में है। अभी क्योंकि हमें वेंट्रिकल की वॉल में बहुत तेजी से, बहुत स्विफ्टली इंफॉर्मेशन कंडक्ट करनी है, तो इनके भी यहां पे क्या है कि इनके भी कुछ फाइबर्स निकले होते हैं, उनको बोलते हम लोग पुरकिंजे फाइबर्स बोलेंगे। एक एक करके अगर मैं आपको लेबलिंग कर दूं तो यहां पे हमारे पास स्ट्रक्चर का नाम है, इसको बोलते हैं हम लोग एस ए एन, मतलब साइनो एट्रियल नोड। ये दूसरा स्ट्रक्चर है, इसको बोलते हैं हम लोग एवीएन। एवीएन का मतलब एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड। अब ये स्ट्रक्चर बंडल ऑफ हिस है, लेकिन बंडल ऑफ हिस जो है पुरकिंजे फाइबर्स तक बंडल ऑफ हिस ही है भाई, ये पुरकिंजे फाइबर तक बंडल ऑफ हिस ही कहलाएगा। अब यहां पे यार हमारे पास इसमें अगर आप लोग और स्ट्रक्चर देखें तो ये स्ट्रक्चर अगर आप लोगों को कलर दिख रहा हो तो ये हमारे पास राइट एंड लेफ्ट ब्रांचेस हैं। किसकी ब्रांचेस हैं भाई? Right and left branches of bundle of His, ठीक है। और इसके बाद ये जो इन ब्रांचेस से जो फाइबर निकले हुए हैं उन फाइबर का नाम है बच्चा, उन फाइबर का नाम है पुरकिंजे फाइबर्स, उनका नाम है पुरकिंजे फाइबर्स, ठीक है ना। अभी एक एक करके यहां पे पॉइंट्स आपको और इलेबोरेट करते हैं। बिल्कुल यार आप लोगों के जवाब जो आ रहे हैं, सृष्टि दास पुरकिंजे फाइबर लिख चुकी हैं, ओम प्रकाश पात्रा ऐसे नोट लिख चुके हैं। बाकी यहां पे ये अब आगे अगर हम लोग चेक करें यार कि कैसे कैसे चीजें चलेंगी, तो यहां पे यार ये हार्ट का स्ट्रक्चर है और ये जो यहां पे आपको ब्लैक कंपोनेंट्स जो भी दिखा रखे हैं, ये ब्लैक कंपोनेंट्स क्या है एक्चुअली? ये ब्लैक कंपोनेंट्स कार्डियक मसल्स का मॉडिफिकेशन है, जिनको हम लोग कार्डियल एलिमेंट्स बोलते हैं, जिनको हम लोग नोडल टिश्यू बोलते हैं, जिनको हम लोग जंक्शनल टिश्यू बोलते हैं। क्या नाम दिया इसको? हम लोग नोडल टिश्यू बोल रहे हैं क्योंकि इसमें दो नोड्स आ रही हैं। इसको हम लोग जंक्शनल एलिमेंट्स बोल रहे हैं या इसको हम लोग कार्डियल एलिमेंट्स बोल रहे हैं। एक्चुअली स्ट्रक्चर क्या है, कौन से टिश्यू हैं ये? ये कार्डियक मसल्स ही हैं जो कि हार्ट बीट को ओरिजिनेट करने के लिए और कंडक्ट करने के लिए मॉडिफाई हो गई हैं। चलो बच्चों एक काम करते हैं यार, ये अब यहां पे यार मैं इस फिगर को थोड़ा सा यहां पे डिलीट करता हूं और वापस आता हूं यार वहां पे जहां पे हमें पढ़ना था। अब यहां पे देखिए हमारे पास ये स्लाइड में चीजें लिखा हुआ है, origin and conduction of heart beat. पहला पॉइंट लिखा है heart beat is a wave of electrical potential. Heart beat is a wave of electrical potential, मतलब heart beat is a kind of current. ये इलेक्ट्रिक करंट टाइप का कुछ जो है, हाँ मतलब कुछ है बस basically. Heart beat is a wave है, एक वेव है इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल, मतलब इलेक्ट्रिक करंट की वेव है।
एक और पॉइंट लिखा है myogenic in origin. Myogenic origin का मतलब यहां पे मायो वर्ड मसल्स के लिए आता है और जेनिक वर्ड आता है यहां पे जनरेशन के लिए या ओरिजिन के लिए। तो अब यहां पे यार ये बताया कि जो ये हार्ट बीट की बात कर रहा है, अगर हम अपने बारे में बात करें तो हम लोगों की हार्ट बीट मायोजेनिक होती है, कॉकरोच अर्थवर्म में न्यूरोजेनिक होती है। कॉकरोच या अर्थवर्म में न्यूरोजेनिक होती है, अभी उससे मतलब नहीं है, यहां पे myogenic. Impulse is originated and conducted by specialized cardiac muscles called cardial elements, nodal tissue और जंक्शनल टिश्यू। अब यहां पे यह लिखा हुआ है भाई ये कि जो हार्ट बीट है उसके लिए जो करंट है, हाँ, उसको ओरिजिनेट करने का और उसको कंडक्ट करने वाले स्ट्रक्चर का नाम कार्डियक मसल्स हैं, जो कि स्पेशली इस काम के लिए मॉडिफाई हो गई हैं। तो उनको हमने क्या बोल दिया, उनको हमने कार्डियल एलिमेंट्स बोल दिया, उनको हमने नोडल टिश्यू बोल दिया, या उनको हमने जंक्शनल टिश्यू बोल दिया। दो तीन नाम आ गए। कंपोनेंट्स में क्या क्या है, S A N, A V N, bundle of His और पुरकिंजे फाइबर। यहां पे भी फिगर है, अगर इस फिगर, अगर इस फिगर की हम लोग लेबलिंग देख लें तो यहां पे देखिए येलो कलर में ये एसए नोड दिखा रखा है, दूसरा एवी नोड दिखा रखा है, उसके बाद ये राइट एंड लेफ्ट ब्रांचेस दिखा रखी है। और फिर अगर आप लोग फिगर को देख पा रहे हो तो यहां पे येलो का जो और पूरा ब्रांचेस का नेटवर्क दिखा रखा है वो पुरकिंजे फाइबर्स हैं जो कि हार्ट की वॉल में वेंट्रिकल में फैले पड़े हैं। अब बच्चों यहां पे अगर हम लोग नेक्स्ट इंफॉर्मेशन पे आए तो नेक्स्ट इंफॉर्मेशन में यहां पे देखिए इस फिगर को थोड़ा सा और इलेबोरेट कर रखा है। इस फिगर में इन्होंने यहां पे क्या दिखा दिया, इस फिगर में अगर हम लोग चेक करें तो पहला स्ट्रक्चर हमारे पास ये है जिसको हम बोल रहे हैं S A node, sinoatrial node. Sinoatrial node को हम लोग पेस मेकर बोलते हैं, as it initiates heart beat, as it originates heart beat. ये हार्ट बीट को ओरिजिनेट कर रही है, ये हार्ट बीट को इनिशिएट कर रही है। अगर हम अपनी बात करें तो हम लोगों में एसए नोड की location upper right corner of right atrium, ये राइट एट्रियम है, ये इसकी ऊपर वाली साइड है, ये इसका राइट कॉर्नर है, upper right corner of right atrium, NCERT ध्यान रखना, ठीक है। और एक और बात एनसीईआरटी ने जो लिखी हुई है कि जो एसए नोड है ना, एसए नोड से क्या होता है, 70 से लेके 75 जो है ये action potential per minute create होते हैं। कितना भाई, 70 से लेके 75 टाइम्स एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है एक मिनट में। 70 से लेके 75 टाइम्स एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है एक मिनट में। तो यही ऑलमोस्ट हमारा हार्ट रेट हो जाता है, यही हमारा हार्ट रेट हो जाता है। तो एसए नोड के बारे में तीन बातें याद रखनी है। एक तो ये क्या ये पेसमेकर है, दूसरा ये कि ये एक्शन पोटेंशियल जनरेट करता है 70 से लेके 75 पर मिनट के नंबर के हिसाब से। और एक बताया आपको इसकी location, upper right corner of right atrium इसकी लोकेशन है। अब इसके बाद ये देखिए, ये देखिए जब यहां से करंट जनरेट हुआ तो ये करंट फैल जाएगा कहां पे, ये एट्रियल चैम्बर में करंट फैल गया है। और जब ये एट्रियल चैम्बर में करंट फैल जाएगा तो फिर उस करंट के रेस्पॉन्स में जो एट्रिया की मसल्स होती है वो डीपोलराइज हो जाएंगी। डीपोलराइजेशन का मतलब ये कि जब मसल अभी रेस्टिंग कंडीशन में है, अभी वो रिलैक्स स्टेट में है, अब हम उसको बोलेंगे यार कि पोलराइज स्टेट में है। जब हमने उसको स्टिमुलस दिया तो उसकी मेम्ब्रेन के चार्ज के अंदर कुछ चेंज आता है, उसको बोलते हम लोग कि वो डीपोलराइज हो गई है। और जब वो डीपोलराइजेशन होगा उसके बाद फिर कॉन्ट्रैक्शन भी ऑपरेट होगा। तो फिर यहां पे ये कि जब एट्रियल डीपोलराइजेशन हो जाएगा, जब एट्रिया डीपोलराइज हो जाएंगे उस करंट से, तो फिर एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, और जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो अपने ब्लड को वेंट्रिकल में पंप कर देंगे। जब एट्रिया से ब्लड वेंट्रिकल में जाएगा तो ये एवी वॉल्व खुल जाएंगे, एवी वॉल्व खुल जाएंगे। और जिस टाइम एट्रिया से ब्लड वेंट्रिकल में आ रहा है ना, उस टाइम वेंट्रिकल फैल रहे होंगे, अंडरस्टूड है? उस टाइम वेंट्रिकल फैल रहे होंगे ना, क्योंकि चारों चैम्बर एक साथ सिस्टोल में नहीं जा सकते। जिसमें से ब्लड पंप होगा वो सिस्टोल में जाएगा, और जो ब्लड को रिसीव करेगा वो डायस्टोल में जाएगा, वो फैलेगा। बच्चों और देखिए यहां पे, अब यहां पे और सुनिए यार, ये एस ए नोड के बाद यहां पे क्या आ जाएगा, देखिए क्या लिखा है, electrical impulse spread from sinus node throughout left and right atria causing the atria to contract and expelling its volume of blood into the ventricle. यही मैंने आपको एक्सप्लेन किया, जब एसए नोड का करंट एट्रिया में फैलेगा तो एट्रिया कॉन्ट्रैक्शन में जाएंगे और एट्रिया अपने ब्लड को पंप कर देंगे कहां पे, वेंट्रिकल में। अब क्या हुआ बच्चों, मीनवाइल ये हुआ, मीनवाइल क्या हुआ, ये जो एसए नोड का करंट है, हाँ, ये क्या करेगा, अब ये एवी नोड को आके स्टिमुलेट करेगा। जब ये एवी नोड को आके स्टिमुलेट करेगा तो एवी नोड इसको एज अ स्टिमुलस रिसीव करेगा और एवी नोड अपना फ्रेश करंट जनरेट करेगा। ऐसे भी सवाल पूछते हैं कि यार ये जो हार्ट बीट है ये एवी नोड से भी जनरेट हो सकती है क्या, या फिर एवी नोड भी ऑटो एक्साइटेटरी है क्या? तो कार्डियक मसल्स ऑटो एक्साइटेटरी होती है। ये जो करंट है ये एसए नोड से भी जनरेट हो सकता है, ये एवी नोड से भी जनरेट हो सकता है, ये बंडल ऑफ हिस से भी जनरेट हो सकता है, लेकिन हमें चाहिए एसए नोड से ही, क्योंकि अगर वर्किंग एसए नोड होगा, अगर ठीक काम करने वाला एसए नोड होगा, तभी कार्डियक साइकिल ठीक से ऑपरेट हो पाएगा, तभी हार्ट ठीक से काम कर पाएगा। अगर एसए नोड काम नहीं कर रहा है तो करंट एवी नोड तो जनरेट कर देगा, लेकिन उस करंट से हमारा कार्डियक साइकिल बिगड़ जाएगा। इसलिए अगर किसी का एसए नोड ठीक से काम करना बंद कर देता है तो ऐसे लोगों को एक आर्टिफिशियल पेसमेकर लगा दिया जाता है, जो कि एसए नोड का सब्स्टिट्यूट होता है, जो एसए नोड का काम करता है। तो अब वो आर्टिफिशियल पेसमेकर जो है उसको हम आगे डिस्कस करेंगे।
वीओएस चैनल पे लाओ प्लीज। रोहन वानी बेटा, वीओएस चैनल वाले जो हैं वो NEETVEDA देख लें तो चल जाएगा ना काम यार। हाँ तो रोहन वानी यार एनटीएससी वाले चैनल पे जो है आप थोड़ी सी यार वो वीओएस वाले चैनल पे मेरी पब्लिसिटी कर दीजिए यार, इतनी सारे लाइक एंड शेयर आ जाते हैं वहां तो। हाँ एक घंटे के सेक्शन में तो बिल्कुल यार एक काम करते हैं यार, वो वीओएस चैनल पे भी अगर आप लोग डिमांड करोगे तो यार वहां पे भी उसके लिए भी लेक्चर बना देंगे। अभी फिलहाल तो यार ये NEETVEDA चल रहा है, तो यहां तो ये कि NEET करो ना और एम्स चलो ना, यहां तो हमारा जो मोटो है वो एम्स दिल्ली टारगेट है भाई, यहां तो एम्स दिल्ली टारगेट है। वीओएस पे आएंगे बेटा, वीओएस पे आएंगे। अभी वीओएस पे पहले एनटीएससी कंप्लीट कर लें, उसके बाद वीओएस पे आते हैं। अभी यहां पे यार ये बताया आपको कि अब क्या बताया था कि यार ऐसे नोड से करंट जो है वो एट्रिया का डिपोलराइजेशन करके एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट करा के एट्रिया को ब्लड को वेंट्रिकल में डाल देगा। अब क्या होगा, एवी नोड ने उस करंट को रिसीव किया और एवी नोड ने अपना फ्रेश करंट जनरेट कर दिया। जब एवी नोड अपने फ्रेश करंट को जनरेट करेगा तो अब एवी नोड के करंट को भी, अब जैसे आपने देखा होगा घरों में हमारे अप्लायंसेस लगे होते हैं, हाँ बिजली की चीजें लगी हुई हैं, करंट होता है ना, और करंट एक सेकंड के अंदर हमने इधर स्विच ऑन किया, इधर से हमारा जो है वो लाइट जल गई या बंद हो गई। तो बस यहां पे भी आप ये मान लीजिए कि इतनी तेजी से चीजें होनी है, ये भी तो करंट ही है ना। अब ये करंट एवी नोड से बंडल ऑफ हिस के थ्रू और उसके बाद फिर उसकी ब्रांचेस के थ्रू और वेंट्रिकल, अगर आप लोग इमेजिन करो वेंट्रिकल में चारों तरफ फैल गया भाई पुरकिंजे फाइबर से, उस करंट को हमने तेजी से वेंट्रिकल में चारों तरफ फैला दिया और वेंट्रिकल में जब हमने तेजी से करंट फैला दिया, अब वेंट्रिकल सिस्टोल में जाएंगे और जब वेंट्रिकल सिस्टोल में जाएंगे तो राइट वेंट्रिकल से ब्लड जाएगा लंग्स में और लेफ्ट वेंट्रिकल से हमारे सारे सिस्टम्स में ब्लड को भेज दिया जाएगा। और एक बात और यहां पे ये, क्योंकि अभी बताया आपको कि जब ब्रांचेस में आएगा तो वेंट्रिकल में चारों तरफ इंफॉर्मेशन को भेजना है, इसीलिए पुरकिंजे फाइबर जो है ना उनमें फास्टेस्ट कंडक्शन होता है, उसमें कंडक्शन की स्पीड सबसे फास्ट है, ध्यान रखना बच्चों, ठीक है। वहां पे कंडक्शन की स्पीड सबसे फास्ट है अगर हम लोग किसकी, पुरकिंजे फाइबर्स की बात करें। यहां पे एक नाम आता है पुरकिंजे फाइबर और एक नाम होता है पुरकिंजे सेल्स। एक नाम होता है पुरकिंजे सेल, साइंटिस्ट का नाम है, प्रोटोप्लाज्म में भी पढ़ा होगा आप लोगों ने यार पुरकिंजे। पुरकिंजे सेल्स होती है हमारी बॉडी का मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड न्यूरॉन, सेरिबेलम में मिलता है। पुरकिंजे सेल्स अगर वर्ड आएगा तो न्यूरॉन है, सेरिबेलम में मिलता है। पुरकिंजे फाइबर अगर आएगा तो फिर ये कार्डियक मसल का मॉडिफिकेशन है, हार्ट के वेंट्रिकल की वॉल में मिलता है, ठीक है बच्चों। एनीवे यहां पे अब यहां पे देखिए electrical impulse is spread from bundle branches throughout left and right ventricle, which causes the ventricle to contract, forcing them to expel their volume of blood out into the general circulation. बिल्कुल यही सब मैंने आपको एक्सप्लेन किया, लेकिन अब एक काम ये करते हैं, देखिए कि हम आ जाते हैं इससे पहले वाली स्लाइड पे, और इससे पहले वाली स्लाइड जो है बच्चों यहां पे यार ये यहां देखो एसए नोड को क्या लिखा है, साइनो एट्रियल नोड या फिर साइनो ऑरिकुलर नोड। ऑरिकुलर भी बोल सकते हैं, वैसे ज्यादा अच्छा वर्ड एट्रियल नोड है। Present near the opening of precaval in right auricle, लेकिन एनसीईआरटी के हिसाब से present in upper right corner of right atrium. It is also called pacemaker और हार्ट ऑफ द हार्ट। जैसे हमारी बॉडी के लिए हार्ट है ना, ऐसे ही बस उतना ही इंपॉर्टेंट हार्ट के लिए एसए नोड है। या फिर इसको राइट साइडेड स्ट्रक्चर बोलते हैं, या फिर इसको कीथ एंड फ्लॉक नोड बोलते हैं। अब ये इतने सारे नाम है, बस आपको पेस मेकर याद रखना है, आपको पेस मेकर याद रखना है। अगर हम लोग फ्रॉग की बात करते हैं तो फ्रॉग में राइट एट्रियम में नहीं होता है, फ्रॉग में कुछ और चैम्बर होते हैं उसमें मिलता है। फ्रॉग में मिलेगा साइनस विनोसस में, फ्रॉग में साइनस विनोसस में। एंटी अभ्यास के पेपर करोगे वहां पे ये सब उल्टे सीधे क्वेश्चन लिखे हुए मिलेंगे, आपका कॉन्फिडेंस शेक ना हो इसलिए बताया जा रहा है, वहां लिखा मिल जाएगा आपको इस टाइप की इंफॉर्मेशन। फ्रॉग मिलेगा, रैबिट मिलेगा, सब स्टेट पीएमटी के क्वेश्चन उठा के एंटी अभ्यास ने डाल दिए थे लास्ट ईयर। तो अब यार करने तो है प्रैक्टिस यार। अब ये एसएन के बाद लिखा है एवीएन। एवीएन का मतलब ये एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड। क्या नाम दिया भाई? Atrioventricular node, present at the posterior part of interventricular septum. अब ये इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम के पोस्टीरियर साइड में ऑब्वियसली यार। अच्छा, एनसीईआरटी ने कुछ और लिखा हुआ है। एनसीईआरटी ने पता है क्या लिखा है? एनसीईआरटी ने लिखा है कि present in lower left corner of right atrium. चलो मैं बताता हूं कहां है। एनसीईआरटी के हिसाब से यहां लिखा हुआ है। अब ये क्या है कि ये लोअर साइड आ गई राइट एट्रियम की, और ये राइट होती है, ये लेफ्ट है, तो लोअर लेफ्ट कॉर्नर है भाई ये जगह, ये लोअर लेफ्ट कॉर्नर है राइट एट्रियम का। अगर एनसीईआरटी के हिसाब से हम इसको बोले lower left corner of right atrium और क्लोज टू एवी सेप्टम। ये जो ये पार्टीशन आ रहा है ना, इसको बोलेंगे एवी सेप्टम। ऊपर एट्रियल चैम्बर है, नीचे वेंट्रिकुलर सेप्टम है, ये वेंट्रिकल चैम्बर है, तो यहां पे ये एवी सेप्टम कहलाएगा, तो क्लोज टू एवी सेप्टम। और बता दिया आपको क्या ये करता क्या है, इसको केंट ने डिस्कवर किया था, पेस सेटर बोलते हैं। ऐसे नोड से रिसीव करके इंफॉर्मेशन को आगे कंडक्ट करेगा, ऐसे नोड से इंफॉर्मेशन रिसीव करके आगे कंडक्ट करेगा, मतलब उसको फ्रेश इंपल्स जनरेट करेगा। बंडल ऑफ हिस, जिसको हम लोग एट्रियोवेंट्रिकुलर बंडल बोलते हैं, हिस ने डिस्कवर किया था। इसमें दो ब्रांचेस आ गई है, एक राइट एंड लेफ्ट ब्रांचेस जो कि वेंट्रिकल के रेस्पेक्टिव साइड में चली गई है। और फिर यहां पे पुरकिंजे फाइबर में नाम पुरकिंजे ने डिस्कवर किया, originated from branch of bundle of His. और यहां पे पाइसियन, एम्फीबियन, रेप्टाइल वगैरह में एब्सेंट होता है, कुछ खास बात नहीं है। फिर वो ये एंटी अभ्यास के पॉइंट ऑफ व्यू से चीजें लिख दी गई है। और लिखा है यहाँ पे embedded in the wall of ventricle. Purkinje fibre में यार आपको क्या याद रखना है, पुरकिंजे फाइबर में आप ये याद रख लेना कि पुरकिंजे फाइबर में कंडक्शन जो होता है ना फास्ट है। तो यहां पे हमने लिख दिया कि यार यहां पे फास्टेस्ट कंडक्शन है अगर हम लोग पुरकिंजे फाइबर की बात करें।
चलो बच्चों एक काम करते हैं यार, ये हमने बता दिया कि हार्ट बीट जो है वो कैसे कैसे है, लेकिन एक चीज और भी है, हार्ट का स्ट्रक्चर कंप्लीट हो चुका है। यहां पे एक बात और आती है, एक आता है हमारे पास न्यूरोजेनिक हार्ट, एक आएगा हमारे पास यहां पे न्यूरोजेनिक, और एक टर्म आती है बच्चों मायोजेनिक हार्ट। एक न्यूरोजेनिक हार्ट, एक बायोजेनिक हार्ट है। देखें भाई, ये हार्ट है, ये हार्ट है। फॉर सेक ऑफ कन्वीनियंस समझने के लिए यहां पे आप ये मान लीजिए कि ये स्ट्रक्चर जो हार्ट बीट को ओरिजिनेट करेगा और एक यहां पे ये स्ट्रक्चर जो कि हार्ट बीट को ओरिजिनेट करेगा। यहां पे ये स्ट्रक्चर नर्वस टिश्यू है जो हार्ट बीट को ओरिजिनेट करेगा, इसीलिए इसको बोलेंगे न्यूरोजेनिक हार्ट। और अगर यहां पे हम बात करें तो यहां पे ये क्या है, ये मसल्स हैं, उसका मॉडिफिकेशन है जो हार्ट बीट को ओरिजिनेट कर रही है, इसीलिए इसको बोलेंगे बायोजेनिक हार्ट। तो जहां पे हार्ट बीट को ओरिजिनेट करने का काम स्पेशलाइज्ड नर्वस टिश्यू का, उसको बोलेंगे न्यूरोजेनिक हार्ट। जहां पे स्पेशलाइज्ड मसल्स का, उसको बोलेंगे मायोजेनिक हार्ट। न्यूरोजेनिक हार्ट में एक बात और है, जैसे कॉकरोच का हार्ट न्यूरोजेनिक होता है। अगर हमने नर्व सप्लाई काट दी, सपोज आप ये मान लीजिए कि यार ये नर्व सप्लाई आ रही है, अगर हमने इस नर्व सप्लाई को काट दिया तो हार्ट बीट रुक जाएगी, हार्ट बीट रुक जाएगी न्यूरोजेनिक हार्ट की, जैसे ही आप लोग नर्व सप्लाई कट करोगे। मायोजेनिक हार्ट में नर्व सप्लाई होती है, लेकिन हार्ट बीट को ओरिजिनेट कराने के लिए नहीं होती है, हार्ट बीट को रेगुलेट कराने के लिए होती है। अगर कम हो रही ज्यादा करने के लिए, ज्यादा हो रही कम करने के लिए, इतना है रेगुलेशन के लिए। इवन ये कि अगर हमारे हार्ट को हम लोग सर्जिकली निकाल के बाहर भी रख दें तब भी कुछ टाइम तक बीट करता रहेगा, जब तक उसकी सेल्स के पास एटीपी है। एक आता है रिंगर सॉल्यूशन, रिंगर साइंटिस्ट का नाम है। रिंगर सॉल्यूशन का मतलब ये कि अगर ऑर्गन्स को कुछ एक्सपेरिमेंट्स वगैरह के लिए रखना होता है ना, तो उसको रिंगर सॉल्यूशन में रखा जाता है, क्योंकि वो आइसोटोनिक होता है। अगर आइसोटोनिक होगा तभी सेल सर्वाइव करेंगी ना, अगर हाइपो या हाइपर होगा इसका मतलब सेल या तो श्रिंक कर जाएंगी या बस कर जाएंगी। तो रिंगर सॉल्यूशन मान लीजिए कि ये हमारे सेल के, हमारे टिश्यू के, हमारे ऑर्गन के आइसोटोनिक टाइप सॉल्यूशन होता है, उसमें ऑर्गन वगैरह को प्लेस किया जाता है अगर हमें कहीं एक्सपेरिमेंट्स के लिए उसको निकालना पड़ता है तो।
चलिए यहां पे एग्जांपल ले लें बच्चों। ये जो न्यूरोजेनिक हार्ट है इसमें हमारे पास एग्जांपल है एनालिड्स, और अगर एनालिड्स लिख दिया तो एनालिड्स का मतलब ये अर्थवर्म, या फिर यहां पे आप ये मान लीजिए आर्थ्रोपोडा। एनालिडा आर्थ्रोपोडा के अलावा, या एनालिडा से पहले तो हार्ट होना ही नहीं है ना, एनालिडा से पहले हार्ट होना ही नहीं है बच्चों, क्योंकि ब्लड वेस्कुलर सिस्टम एनालिडा से ही स्टार्ट होता है। आर्थ्रोपोडा के बाद मोलस्का में हार्ट है लेकिन मायोजेनिक होता है, इकाइनोडर्मेटा में हार्ट होता ही नहीं है, इकाइनोडर्मेटा में हार्ट होता ही नहीं है। तो अब इसका मतलब ये, अगर वो मायोजेनिक पूछेगा तो मायोजेनिक के लिए मोलस्क आ जाएगा, मायोजेनिक के लिए कॉर्डेट्स आ जाएगा। कॉर्डेट्स का मतलब ये कि मैन हो, रैबिट हो, फ्रॉग हो, हम लोगों का हार्ट मायोजेनिक। तो अभी यहां पे हमने यही तो लिखा था कि our heart beat is myogenic in origin, हमारी हार्ट बीट मायोजेनिक ओरिजिन की होती है। चलो बच्चों, न्यूरोजेनिक मायोजेनिक हार्ट याद हो गया होगा, एग्जाम्पल भी याद हो गए होंगे, ठीक है। राकेश कमिला ने बोला we made practical on this topic, तो फिर तो प्रैक्टिकल को मैंने आपको याद करा दिया, बिल्कुल है ना। तो अब यार यहां पे अगर हम लोग आगे आए बच्चों तो कंट्रोल ऑफ हार्ट बीट है। चलो अच्छा, पहले हम यहां पे यार ब्लैंक स्पेस पे कुछ एक्सप्लेन कर दें, ब्लैंक स्पेस पे एक्सप्लेन करते हैं। देखिए यहां पे एक्चुअली फंडा क्या है, फंडा ये है कि हमारे पास ये स्ट्रक्चर, इसको हमने लिख दिया एच, एच का मतलब हार्ट, ठीक। हमारे जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनको गवर्न करने के लिए, उनके फंक्शन को रेगुलेट करने के लिए we have a dedicated system. हमारे पास नर्वस सिस्टम के तीन कंपोनेंट्स हैं, एक को बोलते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम, एक को बोलते हैं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम और एक को बोलते हैं autonomic nervous system. Autonomic nervous system को ही हम लोग विसरल नर्वस सिस्टम बोलते हैं, क्योंकि यह हमारे विसरल ऑर्गन्स को या हमारे इंटरनल ऑर्गन्स के फंक्शन को गवर्न करता है। और ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम में दो डिवीजन्स होते हैं। ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के डिवीजन में एक तो हमने ये नर्व लिया, एक हमने ये नर्व ले लिया, यहां पे हमने लिख दिया सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, ठीक है बच्चा, और इधर हमने लिख दिया यहां पे पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। एक हमने लिखा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, एक लिखा हमने पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। अब यहां पे अगर वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम लिख के वो क्वेश्चन कैसे देगा, वो क्वेश्चन ये फ्रेम करेगा कि if we stimulate sympathetic nervous system what will be the effect of effect on heart, कि अगर हम लोग सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करें तो हार्ट रेट के ऊपर उसका क्या इफेक्ट आएगा, अगर हम लोग पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करें तो हार्ट रेट के ऊपर उसका क्या इफेक्ट आएगा। आंसर ये कि जब वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करेगा तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की एंडिंग के ऊपर सिक्रीट होगा एड्रीनालिन, और एड्रीनालिन जो है अगर ये न्यूरॉन की एंडिंग पे सिक्रीट होता है तब ये न्यूरोट्रांसमीटर है, और अगर ये एड्रीनल मेड्यूला से ब्लड में सिक्रीट होता है तब ये हार्मोन है। ये हार्मोन भी है, ये न्यूरोट्रांसमीटर भी है। न्यूरॉन की एंडिंग पे आ रहा है तो न्यूरोट्रांसमीटर है, और अगर ये ग्लैंड से ब्लड में रिलीज हो रहा है तब ये हार्मोन है। और इसका इंपैक्ट क्या होता है, एड्रीनालिन हमारे हार्ट रेट को बढ़ा देता है। एड्रीनलिन हमारे हार्ट रेट को बढ़ा देता है। इमरजेंसी हार्मोन भी बोलते हैं बच्चा इसको, है ना, इमरजेंसी हार्मोन। वैसे एनसीईआरटी ने एड्रीनलिन और एड्रीनलिन दोनों को लिख दिया, लेकिन एड्रीनलिन ही लिखा जाया करता था मेनली। अब पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम की बात करते हैं। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम में एक नर्व और आती है जो हार्ट को इनर्वेट करती है, उस नर्व का नाम है वेगस नर्व। अब ये वेगस नर्व डाइजेस्टिव सिस्टम में बताया था कि अगर हम लोग वेगस को स्टिमुलेट कर दें तो हमें अल्सर्स हो जाते हैं, क्योंकि वेगस का स्टमक के ऊपर यह होता है कि गैस्ट्रिक जूस के सिक्रेशन को बढ़ाता है, डाइजेस्टिव स्ट्रक्चर के ऊपर उल्टा इफेक्ट है। वैसे नॉर्मली कम करता है लेकिन डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के सिक्रेशन को बढ़ाएगा अगर वेगस की बात कर रहे हैं तो। अगर वेगस स्टिमुलेट होती है स्टमक में अल्सर्स होने के चांस है, एक तो ये। अगर हम लोग लंग्स की बात करें, वहां पे हेरिंग ब्रूअर रिफ्लेक्स बताया था, लंग्स में हेरिंग ब्रूअर रिफ्लेक्स बताया था। और यहां पे वेगस नर्व का नंबर राकेश ने बताया कि ये टेंथ नर्व होती है, टेंथ क्रेनियल नर्व होती है, बिल्कुल ठीक बच्चा। और अगर वेगस को स्टिमुलेट करते हैं तो वेगस के स्टिमुलेशन से इसके एंड पे रिलीज होता है एसिटिलकोलिन, इसके एंड के ऊपर रिलीज होगा एसिटिलकोलिन। और एसिटिलकोलिन जो होता है, यहां पे अगर हम लोग माइनस का निशान बना दें तो आपको याद रह जाएगा कि ये हार्ट रेट को कम करेगा। मैं आपको बोलूं सेशन के साथ साथ आप लोग स्किपिंग करने लगो यार, मैं बोलूं यार थोड़ा पुशअप लगाओ यार, मैं बोलूं यार थोड़ा स्टेयर्स कुछ चक्कर लगा के आओ यार, कोई पार्क का चक्कर लगा के आओ, हार्ट रेट बढ़ जाएगा ना हमारी बॉडी की फिजियोलॉजी को मीट आउट करने के लिए। क्या बढ़ा ही रहेगा क्या हमेशा? अब एक बार बढ़ गया तो नहीं भैया, कर कम हो जाएगा ना, जब हम लोग रेस्ट करने लगेंगे तो एसिटिलकोलिन उसको कम कर देगा, या फिर ये कि कभी हमें ज्यादा रिक्वायर्ड है तो एड्रीनलिन उसको बढ़ा देगा। चलिए बच्चों, आप लोगों के जवाब साथ साथ चलते रहे हैं। बिल्कुल वंशिका सिंह ने लिखा एसिटिलकोलिन, सैली पाटिल ने भी ये एसिटिलकोलिन लिख दिया। तो यहां पे sympathetic nervous system, parasympathetic nervous system, sympathetic की एंडिंग पे एड्रीनलिन सिक्रीट होता है, हार्ट रेट को बढ़ाने का काम करेगा। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है या फिर वेगस अगर देगा, उसके स्टिमुलेशन से एसिटिलकोलिन रिलीज होगा और एसिटिलकोलिन हार्ट रेट को कम करेगा। बच्चों एक बात यह बताओ, थायरोक्सिन क्या करेगा हार्ट का? थायरोक्सिन पता है ना, थायरोक्सिन भी हार्ट रेट को बढ़ा देता है। थायरोक्सिन भी हमारे मेटाबॉलिक रेट को बढ़ाने का काम करता है। अगर किसी का थायरोक्सिन का लेवल बढ़ा हुआ है ना तो उसका मेटाबॉलिक रेट बढ़ेगा, उसका हार्ट रेट बढ़ेगा। तो अगर थायरोक्सिन देगा तो वो भी हार्ट रेट को इंक्रीज करेगा। बिल्कुल ठीक है यार, ये सोवियत बहुत दिन बाद क्लास में दिख रहे हैं आज, चलिए कोई बात नहीं, लेकिन इनका आते ही जवाब बिल्कुल सही है, आते ही इन्होंने जवाब बिल्कुल सही दिया। बच्चों यहां पे आपको ये हार्ट के रिगार्डिंग कुछ ये मतलब रेगुलेशन के रिगार्डिंग पॉइंट बताए। अच्छा कोई ये भी तो बताओ यार, ये centre for heart beat, heart beat के लिए हमारे पास ब्रेन में सेंटर कहां है भाई? राकेश, कमिला, अंशिका सिंह, वंशिका सिंह, जल्दी बताओ यार, हार्ट बीट का सेंटर, हार्ट बीट का सेंटर कोई बताएगा बच्चा?
हार्ट बीट का सेंटर है हमारे पास मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। हमारी इनवॉलंटरी वाइटल एक्टिविटीज, क्या बताया आपको? इनवॉलंटरी वाइटल एक्टिविटीज जो है उन सब का सेंटर मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। चाहे हमारी ब्रीदिंग की बात करें सेंटर मेड्यूला ऑब्लोंगेटा, चाहे हार्ट रेट की बात करें सेंटर मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। और मैंने बोला था इनवॉलंटरी वाइटल एक्टिविटीज हमारे कंट्रोल में नहीं है लेकिन वाइटल है, अगर ये रुक जाए तो इसका मतलब हमारी लाइफ रुक जाएगी। तो ये बता दिया आपको। अभी यार आगे आ जाए यार, अभी यहां पे यार ये सब एक्सप्लेन करा जा चुका है। इसके बाद यहां पे कंट्रोल के रिगार्डिंग देखिए, यही तो पॉइंट लिखे हैं, centre of heart beat is medulla oblongata, sympathetic nervous system on excitation secrete adrenaline which increase the heartbeat, parasympathetic and vagus nerve, या फिर एंड की जगह और लिख सकते हैं, on excitation secrete acetylcholine which decrease the heart rate, sodium ions are necessary for maintenance of normal beat. ये नॉर्मल बीट को मेंटेन करने के लिए सोडियम जरूरी होता है, सोडियम का एक नॉर्मल लेवल रिक्वायर्ड होता है, सोडियम कम हो जाएगा हार्ट रेट कम हो जाता है। केसीएल के इंजेक्शन से हार्ट रेट डिक्रीज कर जाती है। For every one degree elevation of body temperature heart rate increase by ten beats. अगर बुखार हो जाता है ना तो डॉक्टर हमारी पल्स देखते हैं, एक्चुअली जितनी पल्स चलती है उतना ही ऑलमोस्ट हार्ट रेट चलता है हमारा, तो वो पल्स काउंट करते हैं। अगर वो मतलब थर्मामीटर लगा लिया, लेकिन कभी कभी यार ये कि थर्मामीटर लगा के वो साथ में आपकी पल्स भी चेक करने लगते हैं यार कि बड़ी भी तो नहीं आ रही है। अगर पल्स बड़ी भी आ रही है इसका मतलब ये कि फीवर है भाई। हाँ, तो यहां पे ये अब दो तीन वर्ड और लिखे हुए हैं, एक टाइम लिख, एक लिखा है यहां पे एरिथीमिया। एरिथीमिया का मतलब यहां पे इरेगुलर हार्ट बीट के लिए क्या गया, इरेगुलर। अब यहां पे टैकीकार्डिया और ब्रेडिकार्डिया में थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, इसलिए फोटो खींच के कहीं सोशल साइट पे डालना मत शुरू कर देना कि यार ये Vedantu वाले क्या पढ़ाते हैं। मैं आपको बता रहा हूं देखिए कि इसमें करेक्शन है थोड़ा सा, ये बाई मिस्टेक यहां पे गलत लिखा हुआ है। अगर टैकीकार्डिया की बात कर रहा है तो 90 100 प्लस, क्योंकि नॉर्मली 70 से 80 चलता है ना। और अगर हम लोग ब्रेडिकार्डिया की बात करें तो यार इसको ठीक कर दें यार, ब्रेडिकार्डिया का मतलब यहां पे हम लोग लें तो ये अंडर 100 तो नहीं, यहां पे ये मान लीजिए कि अगर ये अंडर 60 चल रहा है, कितना भाई, हाँ इसका फोटो खींच सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पे ब्रेडिकार्डिया का मतलब होता है अगर वो अंडर 60 चलेगा तो ब्रेडिकार्डिया है, अगर वो 90 या 100 प्लस चलेगा उसको बोलेंगे हम लोग टैकीकार्डिया, ठीक है, उसको टैकीकार्डिया बोलेंगे। चलिए बच्चों यहां पे टैकीकार्डिया, ब्रेडिकार्डिया, एरिथीमिया तीन वर्ड हो गए। अब हार्ट रेट के बारे में यार क्या लिखा है, हार्ट रेट का मतलब होता है number of beats per minute. क्या बोलते हैं भाई, number of beats per minute. अब यहां लिखा है एडल्ट में 70 से लेके 80 हो जाएगा, बच्चों में 100 बीट्स के आसपास चलेगा, न्यूबॉर्न बेबीज में 130 से लेके 40, मतलब ये कि साइज के अकॉर्डिंग इनवर्सली प्रोपोर्शनल दिख रहा है ना, साइज के हिसाब से इनवर्सली प्रोपोर्शनल दिख रहा है ना। रैबिट का साइज छोटा है और हार्ट रेट कितना है, 200 से लेके 210।
200 से लेके 210। और यहां पे यार देखिए रैबिट के अलावा अगर फ्रॉग की बात करते हैं तो फ्रॉग में 64 बीट्स हैं। आप कहोगे कि भैया फ्रॉग का साइज तो और छोटा है तो फ्रॉग में तो और ज्यादा होना चाहिए, लेकिन फ्रॉग की कैटेगरी चेंज हो गई है। फ्रॉग कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स में ये जो फॉर्मूला है heart rate is inversely proportional to body size, ये एप्लीकेबल है किसके लिए? ये एप्लीकेबल होता है होम्योथर्मिक एनिमल्स के लिए। किसके लिए? होम्योथर्मिक एनिमल्स के लिए एप्लीकेबल होता है कि heart rate is inversely proportional to size of organism. यहां पे लिखना पड़ेगा यार, वरना फिर आधी अधूरी बातें दिक्कत करती हैं। यहां पे अगर हम बता दें कि यार ये किसके लिए एप्लीकेबल है, ये एप्लीकेबल है होम्योथर्म्स के लिए। होम्योथर्म्स का मतलब होता है वार्म ब्लडेड एनिमल्स। होम्योथर्म का मतलब होता है वार्म ब्लडेड एनिमल्स। अब यहां पे एलिफेंट में देखो वही हो गया ना, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। एलिफेंट का साइज बड़ा है, हार्ट रेट जस्ट 25 है। रैबिट में कितना है भाई? हाँ, 200 से लेके 210। रैट का साइज तो और छोटा है तो हार्ट रेट और ज्यादा दिख रहा है, कितना? 400 से लेके 600 बीट्स पर मिनट। और ये कैनरी बर्ड है 2000 बीट्स के आसपास आता है, क्योंकि साइज छोटा है। बर्ड्स का मेटाबॉलिक रेट हमारे से मैमल से भी ज्यादा ही रहता है। बर्ड्स का मेटाबॉलिक रेट मैमल से भी ज्यादा रहता है, तो वहां पे अकॉर्डिंगली हार्ट रेट और ज्यादा हो जाएगा। चलिए, सारा रटने की जरूरत नहीं है आपको, एटलीस्ट अपना याद रखना है 70 से लेके 80 या फिर 72 ऑन एन एवरेज मानते हैं हम लोग, 72 ऑन एन एवरेज मानते हैं। अब क्या लिखा है? स्ट्रोक वॉल्यूम, या और बोलते हैं हम लोग सिस्टोलिक डिस्चार्ज। किसको बोलते हैं? Volume of blood ejected out by each ventricle per beat. जो हार्ट का स्ट्रक्चर अभी आपको डिस्कस किया गया था, तो वेंट्रिकल से एक बीट के साथ जितना ब्लड पंप किया जाता है that is called stroke volume, that we call systolic discharge. Ventricle के सिस्टोल के साथ जितना ब्लड ब्लड वेसल में डिस्चार्ज किया जा रहा है उसको बोल रहे हम लोग सिस्टोलिक डिस्चार्ज, उसको बोल रहे हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। वैल्यू कितनी है? वैल्यू है 70 एमएल, वैल्यू है बच्चों 70 एमएल। चलिए अब यार यहां पे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन, एक इंफॉर्मेशन यहां लिखी है मिनट वॉल्यूम। अब ये मिनट वॉल्यूम और क्या बोला जाता है? मिनट वॉल्यूम को और बोलते हैं हम लोग कार्डियक आउटपुट। और यहां पे कैलकुलेट कैसे होगा? मिनट वॉल्यूम का मतलब हो जाएगा volume of blood pumped by heart per minute. हमारा हार्ट एक मिनट में जितने ब्लड को पंप करता है उसको हम लोग मिनट वॉल्यूम बोलेंगे। हमने ब्रीदिंग के रेस्पेक्ट में भी इसको कैलकुलेट किया था, यहां पे circulation के रेस्पेक्ट में कैलकुलेट कर रहे हैं। ब्रीदिंग के रेस्पेक्ट में हमने जो कैलकुलेशन बताई थी वहां पे breathing rate into tidal volume लिया था। Breathing rate into tidal volume, breathing rate कितना बताया था? 12 टू 16। टाइडल वॉल्यूम कितना बताया था? 500। टोटल कैलकुलेशन कितनी आई थी? 6 टू 8 लीटर। यहां पे क्या है? यहां पे circulation के रेस्पेक्ट में बात हो रही है। स्ट्रोक वॉल्यूम होता है 70 एमएल और हार्ट रेट होता है 70 हमारा। तो अगर यहां पे 72, स्ट्रोक वॉल्यूम 70 ml है, हार्ट रेट 72 है, तो 5040 ml का मतलब ये ऑलमोस्ट इतना ही तो हमारे पास ब्लड होता है यार, 5 टू 6 लीटर। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि हमारा हार्ट जो होता है वो एक मिनट में ऑलमोस्ट सारे ब्लड को पंप कर देता है। हमारा हार्ट एक मिनट में ऑलमोस्ट सारे ब्लड को पंप कर देता है। यहां पे कुछ डिस्ट्रीब्यूशन लिखा है ब्लड का, और मैं आपको अगर एक एक करके हिंट कर दूं, यहां पे तीन स्ट्रक्चर तो ये मेन, अगर पहले तीन स्ट्रक्चर आप लोग चेक करें, यहां पे सीक्वेंस कुछ आगे पीछे लिखी गई, अदरवाइज मैं ऐसे लिखता हूं यार बी एच के, ठीक है, बी एच के मतलब ब्रेन हार्ट किडनी। अब ये ब्रेन हार्ट किडनी में ब्रेन को जाता है 15%, हार्ट को जाता है 10%, किडनी को जाता है 20%। यहां पे 25 लिखा हुआ है, कुछ बुक 25 लिखती है, कुछ बुक 20 लिखती है, एग्जैक्टली नहीं है बिल्कुल, थोड़ा बहुत प्लस माइनस चलता है। हमें क्या डेटा याद रखना है? हमें डेटा याद रखना है 20। हमें 20 क्यों याद रखना है? क्योंकि एनसीईआरटी ने 20 लिखा है। एनसीईआरटी ने 20% लिखा है कि किडनी को 20% जाता है। किसी को पता है कि एनसीईआरटी में कहां लिखा है कि किडनी को 20% ब्लड जाता है? किसी को पता है बच्चों एनसीईआरटी ने कहां लिखा है कि किडनी को 20% ब्लड जाता है? एनसीईआरटी ने कहां लिखा है कि किडनी को 20% ब्लड जाता है? एनसीईआरटी ने लिखा है एक्सक्रीशन वाले चैप्टर में। एक्सक्रीशन वाले चैप्टर में लिखा है, अंशिका सिंह का जवाब आया, जोया का जवाब आया, नो जोया बेटा एक्सक्रीशन वाले चैप्टर में लिखा हुआ है। और यहां पे ये कमीक्षा का या कनिष्का का जवाब आ चुका है, करण चौहान ने जवाब दे दिया है, शिफा आफरीन का जवाब एक्सक्रीशन आ गया है, या ये सुरेश कुमार का भी एक्सक्रीटरी वाला जवाब आ गया है। केमिस्ट्री में नहीं लिखा हुआ है यार, केमिस्ट्री में नहीं लिखा है, बायोलॉजी में लिखा हुआ है। और मैं आपको बताऊं क्या लिखा है, वहां पे लिखा है वन बाई फिफ्थ लिखा है। क्या लिखा है? One by fifth of cardiac output लिखा है। तो वन बाई फिफ्थ का मतलब ट्वेंटी परसेंट ही हो गया ना। वन बाई फिफ्थ का मतलब बच्चा ट्वेंटी परसेंट ही हो गया है। तो एनसीईआरटी ने वन बाई फिफ्थ लिखा है, इसीलिए हमें ट्वेंटी परसेंट आंसर करना है। डाइजेस्टिव सिस्टम में पच्चीस परसेंट जाएगा, बाकी और स्ट्रक्चर में पच्चीस परसेंट जाएगा। सारे एक एक करके अलग अलग नहीं बताया कि यार पैंक्रियास में कितना जा रहा है, या फिर गॉल ब्लैडर में कितना जा रहा है, या फिर राइट आर्म में कितना जा रहा है, लेफ्ट आर्म में कितना जा रहा है, आंख में कितना जा रहा है, नाक में कितना जा रहा है, उस सब की जरूरत नहीं है। तो यहां पे यार मेन मेन आपको बता दिया। और एक और बात बच्चों, आप लोगों ने नोटिस किया हो कि अगर हम लोग बेली फुल डाइट ले लेते हैं, अगर हम लोग पेट भर के खाना खा लेते हैं, तो हमें ड्राउजीनेस की फीलिंग होने लगती है, हमें नींद सी आने लगती है। लॉजिक सिंपल है, अगर डाइजेस्टिव सिस्टम में खाना आ चुका है तो इसका मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम एक्टिव हो जाएगा खाने को डाइजेस्ट करने के लिए।
अगर डाइजेस्टिव सिस्टम एक्टिव हो गया तो वहां पे ब्लड circulation थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, और जब ब्लड circulation एक जगह बढ़ाना पड़ेगा तो कहीं से घटाना भी पड़ेगा, तो फिर ब्रेन की ब्लड सप्लाई कुछ कम होती है। जब ब्रेन की ब्लड सप्लाई कुछ कम होती है तो ब्रेन को ऑक्सीजन और ग्लूकोज की सप्लाई भी कुछ कम हो जाएगी, और जब ब्रेन को ऑक्सीजन और ग्लूकोज की सप्लाई कुछ कम हो जाएगी तो ब्रेन की अलर्टनेस कुछ कम हो जाएगी, हमें ड्राउजीनेस की फीलिंग आने लगेगी। इसीलिए पढ़ने से पहले बेली फुल डाइट नहीं लेना है, पेट भर के खाना नहीं खाना है। पढ़ने से पहले चॉकलेट्स ले सकते हैं, पढ़ने से पहले कॉफी ले सकते हैं, क्योंकि चॉकलेट्स हो, कॉफी हो, टी हो, इनमें कैफीन होता है। और फिर वो प्लस टू के ड्रग्स वाले चैप्टर में आपने पढ़ा होगा कि कैफीन जो होता है वो माइल्ड स्टिमुलेंट होता है। कैफीन माइल्ड स्टिमुलेंट होता है, मूड एलिवेटर होता है, वो हमारे मूड को अच्छा कर देता है। हाँ, वो हमारे कुछ, अब वो मूड को अच्छा कर देगा तो पढ़ने में ऑटोमेटिकली मन लग जाएगा। चलिए खैर यहां पे यार ये बताया। अब अगर एक और सवाल सुनो यार, एक क्वेश्चन सुनो बच्चों। हाँ, एक क्वेश्चन यहां पे ये है, अगर वो ये पूछे कि which organ receive maximum of total cardiac output, और आपके सामने ऑप्शंस यही हैं, which organ receive maximum of total cardiac output, और यही ऑप्शन है आपके पास, लास्ट वाले को छोड़ देना, बस लास्ट वाले को छोड़ देना। शिफा आफरीन का आंसर किडनी, अंशिका का आंसर किडनी, कनिष्का का आंसर भी किडनी, तो ये तो सबके आंसर सही आने शुरू हो गए यार। इसका मतलब क्या हुआ कि आप कंफ्यूज नहीं हुए। कुछ लोग डाइजेस्टिव सिस्टम आंसर करते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम आंसर इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि वो सिस्टम है उसमें बहुत सारे ऑर्गन्स आ जाते हैं, और जहां पे हम लोग किडनीज बोल रहे हैं तो किडनीज अपने आप में ऑर्गन है। तो अगर पूछे organ receiving maximum of total cardiac output, तो आंसर हमारे पास किडनीज आ जाएगा, आंसर हमारे पास किडनीज आ जाएगा बच्चा लोगों। अब आ जाइए यार नेक्स्ट इंफॉर्मेशन पे। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन क्या है भाई, ये हार्ट साउंड्स के बारे में लिखा हुआ है कुछ। ये हार्ट साउंड के बारे में पहले यार यहां क्या क्या लिखा है मैं आपको साथ साथ बता दूं यार। हार्ट साउंड में can be heard by stethoscope, पहला नाम can be heard by stethoscope, ठीक है। दूसरा लिखा है स्टेथोस्कोप का इन्वेंशन है लेनेक का, और ये लेनेक का जो इन्वेंशन है बेसिकली सेरेंडिपिटी के एग्जांपल में आता है। अगर हम लोग सेरेंडिपिटी बोलते हैं तो सेरेंडिपिटी का मतलब होता है चांस डिस्कवरी। चांस डिस्कवरी का मतलब ये कि यार ये कुछ इसके लिए एफर्ट नहीं कर रहे थे, लेकिन ये कि बस कुछ डिस्कवरी हो गई, इन्वेंशन हो गया। सेरेंडिपिटी, लेनेक या फिर ये जो स्टेथोस्कोप है, ये जो डॉक्टर्स के गले में आपने लटका हुआ देखा होगा, एक तो यहां पे दो तीन बातें इसके बारे में कर लेते हैं। स्टेथोस्कोप क्या करेगा यार, ये ये मतलब हमारी बॉडी के जो इंटरनल साउंड्स हैं उनको सुनने के लिए इस्तेमाल होता है। जब तक स्टेथोस्कोप इन्वेंट नहीं हुआ था तब तक इंटरनल साउंड सुनने के लिए क्या करते होंगे, सोच के बताओ। अगले साल आपके गले में होगा, बिल्कुल कनिष्का, हाँ मेरा आशीर्वाद, मेरी दुआएं आपके साथ बच्चों।
चलिए यहां पे यार ये बताया आपको कि जब तक आ, जब तक ये स्टेथोस्कोप इन्वेंट नहीं हुआ था तब तक क्या किया जाता था कि यार ये कान को चेस्ट पे लगा के आवाज सुनी जाती थी, ठीक है। तो लेनेक थोड़े शाई थे, लेनेक को ये ऑकवर्ड लगता था कि यार महिलाओं के या फिर फीमेल के चेस्ट पे कान लगा के आवाज सुनी जाए, और जब तक यार आवाज नहीं सुनेंगे तब तक डायग्नोसिस नहीं बनेगा, अच्छा मतलब ये अच्छे डॉक्टर नहीं बन पाओगे यार, फिर तो ये दिक्कत है यार अगर हम पुराने जमाने की बात करें यार। तो फिर अब वो इसी उधेड़ मतलब वो सोचते थे यार कि इसका कुछ ऑल्टरनेटिव होना चाहिए यार, इसके लिए हमारे पास कुछ और चॉइस होनी चाहिए यार कि हम हार्ट साउंड किसी और तरीके से सुन सकते हो। एक बार क्या हुआ कि यार ये किसी पेड़ के साथ जो है ऐसे ही बैठे होंगे यार, वो पेड़ सूखा था, सूखा पेड़ अंदर से खोखला था, और अगर खोखले स्ट्रक्चर में ऊपर से कुछ हम लोग टक टक करें तो अंदर साउंड चलेगी ना। उस सूखे पेड़ की किसी डाल के ऊपर कोई बर्ड बैठी थी और वो अपनी चोंच से उसको टक टक कर रही थी, तो वो टक टक की आवाज जो है वो खोखले पेड़ के अंदर से उसके कान में आई। बस लेनेक को आइडिया स्ट्राइक कर गया कि यार अगर कोई हॉलो स्ट्रक्चर हो उसके अंदर से आवाज चलेगी, बाहर की हिंड्रेंस कम हो जाएगी। उन्होंने क्या किया, घर पे आके पाइप का टुकड़ा निकाला ढूंढ ढांड के, और पाइप के टुकड़े को अपने कान पे लगाया और कुछ बच्चों के कान पे लगाया और आवाज को सुनने की कोशिश करी तो आवाज सही से सुनाई देने लगी, क्योंकि वो आवाज को एक मीडियम मिल गया जो बाहर से आइसोलेटेड था, बाहर के हिंड्रेंस खत्म हो गई। तो यहां से स्टेथोस्कोप का इन्वेंशन। तो यहां पे तो लेनेक की स्टोरी थी कि यार कैसे हुआ। अगर स्टेथोस्कोप इन्वेंट नहीं होता तो मेरे ख्याल में इंडिया में तो ये 90% लड़के जो है ना वो कोशिश यही करते यार कि डॉक्टर बनेंगे भैया। हाँ, स्टेथोस्कोप अगर नहीं होगा तो डॉक्टर बनने के बाद फिर क्या है, फिर तो यार ये कान ही लगा के आवाज सुनने की कोशिश करेंगे यार, तो चप्पल पड़ेगी, सैंडल पड़ेगी, है ना, हाँ वो नंबर छप जाएगा सारा। चलिए खैर मजाक हो रहा है, हाँ, क्योंकि डॉक्टर्स जो हैं वो इन सब चीजों से ऊपर होते हैं यार, जब वो मरीज का इलाज करते हैं तो उनके दिमाग में जेंडर का कुछ बायस नहीं आता है। अच्छा, स्टेथोस्कोप के साथ एक और बात सुनो यार को, ये चलिए ठीक है, जो डॉक्टर्स हैं हाँ उनके काम की चीज है कि यार वो ये हमारे चेस्ट में हमारी बैक में इधर उधर लगा के हमारी आवाज सुनते हैं, जिससे पता चलता है यार। ये आपने टीवी में ऐड देखे होंगे, ये जो डेंटिस्ट होते हैं ना, ये गले में यार अपने स्टेथोस्कोप क्यों टांगे रखते हैं? कभी देखा है कि यार कि किसी के दांत में दर्द हो रहा है, डॉक्टर जो है वो स्टेथोस्कोप लगा के देख रहा है दांत को यार, हाँ कि भैया कौन से दांत में दर्द हो रहा है। ऐसा तो नहीं है ना यार, वो ये तो नहीं यार कि कौन से दांत में आवाज आ रही है यार, क्या भैया इधर दर्द हो रहा है, ऐसा तो नहीं होता ना यार बच्चों।
तो वो जो डेंटिस्ट जो गले में यार स्टेथोस्कोप लगा के घूमते हैं तो मतलब वो तो फर्जी टाइप का हो जाता है। नहीं, डेंटिस्ट वैसे गले में लगा के घूमते नहीं यार, अगर किसी डेंटल क्लिनिक पे जाओगे तो आपके डॉक्टर के गले में नहीं दिखेगा। वो तो ये कि जो हमारे मार्केट वाले, मीडिया वाले हैं, जो ये टूथपेस्ट टूथब्रश बेचने वाले, सेंसोडाइन ये अला बला वाले, हाँ ये डेंटिस्ट के गले में बेचारे के जबरदस्ती स्टेथोस्कोप टंगवा टंगवा देते हैं। तो अब इसकी जरूरत है नहीं, मतलब है ना, हाँ मतलब इतने भी बेवकूफ नहीं है लोग। चलिए खैर, यहां पे स्टेथोस्कोप की कहानी आपको बताई यार क्या है। अब स्टेथोस्कोप हमारे ये मतलब क्या है, बेसिकली इंटरनल साउंड्स को सुनने के लिए यूज होता है। अब ये हार्ट साउंड्स जो हैं ये कैसे कैसे प्रोड्यूस होती है और कहां कहां प्रोड्यूस हो रही हैं, देखते हैं आगे जगह है क्या कुछ। स्टेथोस्कोप के बाद यहां पे ये हार्ट साउंड के लिए आगे स्लाइड मेरे पास खाली नहीं दिख रही मुझे, तो एक काम करते हैं पीछे आ जाते हैं, पीछे एक स्लाइड हमारे पास ब्लैंक है, ये आ गई ब्लैंक स्लाइड। बच्चों जो पहली साउंड होती है ना, हाँ उसको बोलते हैं हम लोग S1। क्या बोलते हैं? S1, sound one. Sound one जो है ना, इसको बोलते हैं हम लोग लब, या फिर ये सिस्टोल के साथ आती है, इसको बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं हम लोग सिस्टोलिक साउंड, इसको बोलेंगे सिस्टोलिक साउंड। अब यहां पे बच्चों अगर ये लब है, अगर ये लब है तो एल से आएगा लो पिच्ड, एल से आएगा लो पिच्ड, एल से आएगा लॉन्ग ड्यूरेशन। ये एल से आपको तीन चीजें हो गई, एल से लब है, एल से लो पिच है, एल से लॉन्ग ड्यूरेशन है। और ये जो लो पिच वाली वॉइस होती है ना, ये साउंड वो डल होती है। जैसे मेल की वॉइस जो होती है ना वो डल होती है, हमारी वॉइस जो होती है लो पिच वॉइस होती है, भारी आवाज होती है। फीमेल की वॉइस जो होती है वो शार्प होती है, वो हाई पिच वॉइस होती है। तो यहां पे अगर आपको ये इसकी प्रॉपर्टीज याद हो गई तो फिर उधर उल्टा हो जाएगा, डल की जगह शार्प हो जाएगा, लो पिच की जगह हाई पिच हो जाएगा, लो ड्यूरेशन की जगह लॉन्ग ड्यूरेशन की जगह शॉर्ट ड्यूरेशन, लॉन्ग ड्यूरेशन की जगह शॉर्ट ड्यूरेशन हो जाएगा। ऑब्वियस है ना यार। अब यहां पे और देखते हैं यार, ये अगर हम लोग इसके प्रोडक्शन की बात करें यार, कब प्रोड्यूस होगी, यहां पे एक हमने S2 लिखा, S2 का मतलब ये कि ये डप होती है, या इसको और बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं डायस्टोलिक साउंड। क्या बोलेंगे इसको? बोलेंगे डायस्टोलिक साउंड। अब यहां पे डायस्टोलिक साउंड पे वहीं फिगर पे आ जाते हैं, क्योंकि वहां पे आपको चीजें समझ में आ जाएंगी कुछ अच्छे से। देखो क्या है यहां पे बच्चों, फर्स्ट साउंड का मतलब लब है, इसको सिस्टोलिक साउंड बोला गया है, डल है, लो पिच है, लॉन्ग ड्यूरेशन है। और एक बात आपको यह ध्यान रखनी है यहां पे कि इसमें क्या दे रखा है, अगर आप लोग गौर करें, इसमें दे रखा है कि क्लोजर ऑफ एवी वॉल। एक तो ये याद रखना है, एवी वॉल, और एक ये ध्यान रखना है, start, start of ventricular systole, ventricle के सिस्टोल की स्टार्टिंग के साथ है बच्चों, ठीक है। अब यहां पे देखो, यहां पे देखिए कि इनमें एरो के साथ आपको दिखा दिया कि ब्लड वेंट्रिकल में आ गया जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्शन में गए, इट इज ओके। यहां पे वेंट्रिकल है और वेंट्रिकल को थोड़ा दबा हुआ दिखाया कि वेंट्रिकल को अब हम लोग सिस्टोल में लेके जा रहे हैं। जब वेंट्रिकल का सिस्टोल स्टार्ट करोगे तो ब्लड जो है जहां से आया था वहां वापस जा सकता है, वेंट्रिकल से एट्रिया में जा सकता है। वो आपको कॉर्डी टेंडिनी समझाया था ना लास्ट क्लास में। तो बस यहां पे क्या होगा, ये जो एवी वॉल बंद होते हैं ना वेंट्रिकल के सिस्टोल की बिगिनिंग में, तो एवी वॉल के बंद होने से जो साउंड आएगी उसको बोलेंगे हम लोग एस वन, वो आएगी लब, वो लॉन्ग ड्यूरेशन साउंड है, डल साउंड होती है। चलो अब आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट पे। यहां पे first heart sound is lub, closure of the AV valve, ध्यान रखना है क्लोजर ऑफ एवी वॉल्व, और कब, at the beginning of ventricular systole. अब दूसरी पे आते हैं यार, दूसरी क्या दिखा रखी है, सेकंड साउंड का मतलब डप होती है, डायस्टोलिक साउंड है, इसमें लिखा है कि ये शार्प होती है, हाई पिच होती है, शॉर्ट ड्यूरेशन होती है, produce by the closure of semilunar valve. अब देखो ये हमने ब्लड पंप कर दिया, इधर से हमने भेज दिया कहां पे भाई, इधर से ब्लड को हमने भेज दिया लंग्स में और दूसरी तरफ से हमने भेज दिया बॉडी में। यहां से लंग्स में चला गया, इधर से हमने बॉडी में भेज दिया, ठीक है ना। अब क्या हुआ कि वेंट्रिकल डायस्टोल में जाएंगे, जब वेंट्रिकल डायस्टोल में जाएंगे तो वेंट्रिकल के अंदर का प्रेशर फॉल करेगा, ये जो ब्लड हमने भेजा था ये वापस आ सकता है, ये एरो दिखा रखा है ना, ये ये ब्लड वापस आ सकता है, वापस नहीं आने देना। इसका मतलब ये कि जो एओर्टा है हमारे पास, कौन कौन से, पल्मोनरी ट्रंक के बेस पे या फिर डोर्सल एओर्टा जो है उसके बेस पे, यहां पे सेमी ल्यूनर वॉल्व होते हैं जो कि ट्राइकस्पिड होते हैं, वो बंद हो जाएंगे, वेंट्रिकल में ब्लड को वापस नहीं आने देंगे, ठीक है। तो अगर डायस्टोलिक साउंड है तो produce by the closure of semilunar valve at the beginning of ventricular diastole, ventricular diastole की बिगिनिंग के साथ होगा। बच्चों याद कर रहे हो ना साथ साथ यार, बच्चों याद हो रहा है साथ साथ? राकेश कमिला ने तो डायरेक्ट मतलब ड्यूरेशन भी दे दी है, वेरी गुड यार। चलिए यार यहां पे यार साथ साथ आपको याद होना चाहिए और आप लोगों ने यस लिखना शुरू कर दिया तो बस यार मेरा दिल खुश हो गया कि यार लेक्चर में साथ साथ बैठे बैठे आपको याद हो रहा है। बस एनसीईआरटी की एक रीडिंग लो और उसके बाद सवाल लगाओ, कुछ करना ही नहीं है यार। अच्छा बीच में यार एक और पॉइंट यहाँ पे ये मरमर भी लिखा हुआ है। मरमर का मतलब होता है कि कभी कभी हमारा हार्ट बीमार हो जाता है। अगर हमारा हार्ट बीमार हो जाए, एसए नोड या एवी नोड काम करना बंद कर दें, फैल जाए, कार्डियोमेगाली होता है, हार्ट फैल जाता है, वॉल्व ठीक से काम नहीं करते हैं। जब वॉल्व खराब हो जाएंगे तो उनके बंद होने से आवाज भी सही नहीं आएगी, ठीक है। घर में दरवाजा होता है, अगर टूट फूट जाता है तो उसके बंद के खुलने में आवाज बदल जाती है ना, ऐसे ये भी दरवाजे हैं यार, अगर ये डैमेज होंगे तो इनसे भी सही आवाज नहीं आएगी। तो अगर वो जो डिफेक्टिव साउंड आती है जो कि लीकी वॉल से आती है उसको बोलते हैं हम लोग मरमर। तो मरमर का मतलब defective sound produced by leaky valve that we call murmuring.
मर्मरिंग के बाद बच्चा यहां पे अब आता है ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर के रिगार्डिंग यहां पे देखिए, ये जो आपको फिगर दिखा रखी है यहां पे, ये कि ये कुछ ब्लैडर यहां पे लेफ्ट आर्म में बांधा जाता है, ठीक है। फिर यहां पे ये कुछ इसमें दिखा रखा है, घड़ी सी दिखा रखी है। आपने देखा होगा कि डॉक्टर्स के पास एक मरकरी वाला एक मतलब ट्यूब होती है, उसके अंदर मरकरी भरा होता है, एक वो डिब्बा सा होता है, उसके ढक्कन के साथ वो स्केल लगा होता है, तो वो ऑथेंटिक होता है स्फिग्मोमैनोमीटर। होने को तो ये आज की डेट में हमारे पास ये जो ऑक्सीमीटर जो है कोरोना के साथ घरों घरों में मिल जाता है, उसमें देखा होगा यहाँ पे उंगली के साथ वो क्लिप लगा दिया जाता है, उसमें सेंसर्स होते हैं, उसमें हमारा हार्ट रेट आ जाएगा, उसमें ब्लड प्रेशर आ जाएगा, उसमें ऑक्सीजन का सेचुरेशन भी आ जाता है। या फिर ये ये कुछ रिस्ट में बांध दिए जाते हैं, हम बटन प्रेस करेंगे उसमें कुछ वो हमारी ग्रिप टाइट होगी और ग्रिप टाइट होने के बाद कुछ देर बाद उसकी रीडिंग आ जाती है। डिजिटल होता है वो, डिजिटल होता है, ठीक है, जैसे डिजिटल क्लॉक होती है उस टाइप का उसका डिस्प्ले होता है। या फिर ये मरकरी वाला जो होता है, हाँ, उसमें यार हमें थोड़ा सा मैनुअली उसको ऑपरेट करना पड़ेगा। यहां पे हम लोग ब्लैडर बांधेंगे, उसके बाद पंप से हवा भरेंगे, उसके बाद फिर यहां पे हम लोग वो स्टेथोस्कोप लगाएंगे, कान से सुनेंगे, फिर हम हल्के हल्के हवा उसकी रिलीज करेंगे, फिर देखेंगे यार कि कहां पे प्रेशर आ रहा है। तो वो शुरू में बहुत मेहनत से देखना पड़ता है, लेकिन जब हमारे अभ्यास में आ जाता है, जब हमारी प्रैक्टिस में आ जाता है, तो फिर स्टेथोस्कोप लगाए बिना भी डॉक्टर को दिख जाता है कि कितना प्रेशर आ रहा है। वैसे इलेवन ट्वेल्थ के सीबीएसई के प्रैक्टिकल में भी आता है, लेकिन कराते वराते हैं नहीं स्कूल में, स्कूल में कराते वराते हैं नहीं। वैसे तो ये कि अगर एमआईटी की बात करें, हाँ आजकल तो इलेक्ट्रिक होता है बेटा, आज की डेट में तो अगर मैं आपको बताऊं तो फिर एमआईटी का नाम आपने सुन रखा होगा, उन्होंने तो आपसे 10 साल पहले ऐसा मिरर बना दिया था, आप उसके मिरर के सामने खड़े हो जाओ आपका ब्लड प्रेशर आ जाएगा। मतलब मिरर के सामने खड़े होकर ब्लड प्रेशर आ जाएगा। इमेजिन करिए टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी इमेजिन करिए यार, क्या मतलब बिल्कुल कॉन्टैक्टलेस है यार, कोई कॉन्टैक्ट नहीं है फिर भी आ जाएगा। मैं कॉन्सेप्ट बताऊं, लॉजिक क्या है उसका, कैसे डेवलप किया। एक्चुअली जब हार्ट सिस्टोल में जाता है ब्लड को पंप करेगा, और जब डायस्टोल में रहेगा ब्लड को पंप करना बंद करेगा, ठीक है। तो फिर क्या होता है बच्चों कि जो हमारी फेस की ब्लड वेसल्स हैं वो हमें नेकेड आई से नहीं दिखती हैं, लेकिन जब ब्लड उसके अंदर भरेगा फैलेंगी, जब ब्लड निकले नहीं आए मतलब कुछ प्रेशर कम होगा तो कुछ दबेंगी। बस उस मिरर में उन्होंने इतने फाइन सेंसर लगा दिए थे कि वो हमारे चेहरे की ब्लड वेसल्स के फैलने और सिकुड़ने को नोटिस करती थी और उससे ब्लड प्रेशर डेवलप करती हैं। तो आप इमेजिन करिए यार कि क्या टेक्नोलॉजी है, मतलब साइंस से बिल्कुल बदल चुका है, बिल्कुल क्रांति आ चुकी है यार। आज की डेट में वो जो कैडेवर होता है ना यार, मेडिकल कॉलेज में, मेडिकल कॉलेज में डेड बॉडी एनाटॉमी पढ़ाने के लिए आज की डेट में सब इलेक्ट्रॉनिक टेबल आ रही है।
इलेक्ट्रॉनिक टेबल आती है, उसी में यार वो डिस्प्ले आता है, स्क्रीन आता है, उसी में यार वो टच कर करके दिखा देते हैं यार कि होता है ये लेयर हटाओ ये मिल जाएगा, ये लेयर हटाओ ये मिल जाएगा। तो जो ढंग के कॉलेज है इंडिया में भी, वहां पे उस टाइप की वो कुछ मतलब टेबल आ जाती है एनाटॉमी वाली, वो इलेक्ट्रॉनिक है, उसमें कैडेवर को उसने रिप्लेस कर दिया है, कैडेवर की जगह वो यूज आ रही, यूज में आ रही है आजकल। चलिए खैर यहां पे अगर यहां पे कुछ पॉइंट पढ़े हम लोग, तो pressure exerted by blood on the wall of blood vessel with each heartbeat while flowing through them. जब ब्लड ब्लड वेसल्स के अंदर फ्लो कर रहा है तो ब्लड वेसल की दीवारों के ऊपर जो प्रेशर डाल रहा है उसको हम लोग ब्लड प्रेशर बोलेंगे। नापने के लिए इंस्ट्रूमेंट का नाम स्फिग्मोमैनोमीटर। सबसे पहले इसको रिवर रिक्के या फिर कैरेट कॉफ, अब ये बहुत सारे नाम आते हैं क्योंकि स्फिग्मोमैनोमीटर के बहुत सारे मॉडल हैं। अब कोई मॉडल किसी ने इन्वेंट किया, कोई मॉडल किसी ने इन्वेंट किया। ये बिगिनिंग वाले मॉडल हैं मरकरी वाले, तो वहां पे रिवा रिक्की या फिर कैरेट कॉफ का नाम आता है। ब्लड प्रेशर सबसे पहले स्टीफन हेल्स ने नापा था। आपको इस सब कहानी में क्या याद रखना है? आपको इस सब कहानी में याद ये रखना है ब्रैकियल आर्टरी। आपको ये याद रखना है कि brachial artery of left arm normally इसमें नापते हैं। Brachial artery of left arm. Abdul Rauf thank you very much, आपने यार लिखा है कि यार गुड टीचर। हाँ बस इतने ही प्यार बनाए रखो आप लोग यार, तो उम्मीद करते हैं यार कि इसी चैनल से बहुत बढ़िया रैंक आने वाली यार, इस चैनल से बहुत बढ़िया रैंक आने वाली यार। पूरा सिलेबस कराया जा रहा है, एक एक पॉइंट पढ़ाए, एक एक पॉइंट पढ़ाया जा रहा है यार, ठीक है। हाँ एग्जर्ट की मीनिंग, एग्जर्ट का मतलब डालना। ब्लड जब फ्लो कर रहा है तो दीवारों के ऊपर जितना प्रेशर डाल रहा है, एग्जर्ट मतलब डालना। चलिए यहां पे एग्जर्ट का मीनिंग आपको मैंने बता दिया। अब यहां पे first of all measured by Stephen Hales, ये प्लांट फिजियोलॉजी में भी नाम आता है कहीं, स्टीफन हेल्स, जरूरत नहीं है। सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर का मतलब क्या हुआ? सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर के मतलब के लिए मैं थोड़ी स्लाइड पे आऊं, ब्लैंक पे, यहां आते हैं बच्चों। ये हमारे पास एक, ये हमारे पास एक बलून टाइप स्ट्रक्चर है कोई, ये कोई बलून टाइप स्ट्रक्चर, इसके साथ ये मान लीजिए कि ये कोई ट्यूब लगी हुई है, यहां पे अंदर कोई फ्लूइड भरा हुआ है, वो यहां भी भरा हुआ है। अब मैं क्या करता हूं, मैं इस ब्लैडर को दबाना शुरू करूं, इस ब्लैडर को मैंने दबाना शुरू किया तो प्रेशर बढ़ेगा, वो प्रेशर यहां आएगा और इस फ्लूइड का दीवारों के ऊपर प्रेशर बढ़ता चला जाएगा। इस फ्लूइड का दीवारों के ऊपर मैक्सिमम प्रेशर कब आएगा? जब मैं इस ब्लैडर को मैक्सिमम दबा दूं। जब मैं इसको मैक्सिमम दबा दूंगा तब यहां पे मैक्सिमम प्रेशर आ जाएगा। अब क्या करता हूं यार मैं इसको, अब मैं इसको फैलाना शुरू कर देता हूं ब्लैडर को। जब मैं इसको फैलाना शुरू कर दूंगा तो यहां जो प्रेशर पड़ रहा था वो कम होता चला जाएगा। वो मिनिमम कब आ जाएगा? वो मिनिमम आ जाएगा जब ये ब्लैडर मैक्सिमम फैल जाएगा। अब आप दिमाग में रिप्लेस करिए कि जो ब्लैडर है ये वेंट्रिकल है, ये ब्लैडर वेंट्रिकल है, और ये जो ट्यूब है ये ब्लड वेसल है।
तो इसका मतलब यहां पे अब क्या है, अगर हम लोग सिस्टोलिक प्रेशर बोलें तो हमने क्या किया, वेंट्रिकल को सिस्टोल में लेके गए। जब वेंट्रिकल को सिस्टोल में लेके जा रहे हैं, वेंट्रिकल को दबा रहे हैं, दबा रहे हैं, दबा रहे हैं, तो जब वेंट्रिकल जितना दबना था पूरा दब गया, तो उस टाइम ब्लड वेसल के ऊपर मैक्सिमम प्रेशर आ जाएगा। ठीक है, अब वेंट्रिकल को फैलाना शुरू कर दिया, ब्लड वेसल की दीवारों के ऊपर प्रेशर फॉल करना शुरू हो जाएगा। वो मिनिमम कब आएगा, जब वेंट्रिकल मैक्सिमम फैल जाएगा। बस अब आ जाते हैं हम लोग अपनी मेन स्लाइड के ऊपर, जहां पे हमने इसको लिखा हुआ है। हमने लिखा है यहां पे ये सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर। एक तो ये कि नॉर्मल वैल्यू जो होती है ब्लड प्रेशर की, बच्चों ब्लड प्रेशर की नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है? नॉर्मल वैल्यू होती है 120/80। कितनी? 120/80 mmHg नॉर्मल ब्लड प्रेशर बोला जाता है। ठीक है बच्चा, अब यहां पे 120 is systolic pressure and 80 is diastolic pressure. 120 is systolic pressure and ये 80 इज डायस्टोलिक प्रेशर। अब क्या है बच्चों, यहां पे अगर हम लोग पढ़ें, यहां पे यार लिखा है देखिए, pressure exerted on the wall of vessel at the end of ventricular systole. Ventricle के सिस्टोल के एंड में जो ब्लड वेसल के ऊपर प्रेशर है उसको सिस्टोलिक प्रेशर बोला and the value is 120 mmHg। अब नेक्स्ट क्या है भाई, नेक्स्ट है हमारे पास ये डायस्टोलिक प्रेशर। डायस्टोलिक प्रेशर का मतलब होता है pressure exerted by blood on the wall of blood vessel at the end of ventricular diastole. Ventricle को हम लोगों ने डायस्टोल में ले गए, फैला दिया, जब पूरा फैल गया वेंट्रिकल तो उस टाइम प्रेशर फॉल कर जाएगा, वो आ जाएगा 80। नॉर्मल रेंज है 120/80 और एक होता है पल्स प्रेशर, दोनों के डिफरेंस को हम लोग पल्स प्रेशर बोलते हैं। 120/80 में अगर हम लोग डिफरेंस देते हैं तो 40 आ जाएगा। ठीक है, चलिए वो आ जाएगा हमारे पास 40। और एक ये सीक्वेंस दे रखी है, डोर्सल एओर्टा में ब्लड प्रेशर ज्यादा है, उससे कम आर्टरीज में है, उससे कम वीन्स में है, उससे कम कैपिलरीज में है। मैं कुछ कंफ्यूजन में छोड़ के जाऊंगा आप लोगों को, मैं कुछ कंफ्यूजन में आपको अगर छोड़ के जाऊं तो यहां पे बच्चों आप लोगों ने अगर ये देखो, ये हमने दिया, इसके अंदर से कुछ फ्लूइड फ्लो कर रहा है। बर्नौली थ्योरम पता है ना, बर्नौली थ्योरम, बर्नौली थ्योरम पता है बच्चों किसी को? फॉर्मूला वॉर्मूले पता है उसके? प्रेशर इधर ज्यादा होगा इधर ज्यादा होगा? बर्नौली थ्योरम ये कह रही है भैया जिधर एरिया ज्यादा है उधर प्रेशर ज्यादा हो जाएगा, इधर एरिया ज्यादा है इधर प्रेशर ज्यादा हो जाएगा, इधर एरिया कम है इधर प्रेशर कम हो जाएगा। अब यहां पे आप कहोगे एरिया ज्यादा होता है तो प्रेशर कम होता है और एरिया कम होता है तो प्रेशर ज्यादा होता है। ये फंडा नहीं है भाई, फिजिक्स अगर पता होगी आप लोगों को, आप समझ गए होंगे कि ये कॉन्टिन्यूअस फ्लो है फ्लूइड का, और जब कॉन्टिन्यूअस फ्लो में होता है यहां पे तो जिधर एरिया ज्यादा है उधर प्रेशर ज्यादा होगा, जिधर एरिया कम है उधर प्रेशर कम होगा। अब इसका फॉर्मूला मेरे से मत पूछना। घर में टंकी होती है ना हमारी, टंकी खोलते हैं बहुत तेजी से पानी निकलता है, हम बोलते हैं बहुत तेजी से प्रेशर आ रहा है, प्रेशर तेज नहीं होता है वहां, प्रेशर तेज नहीं होता है, उसका फ्लो तेज है, प्रेशर वहां पे कम होता है टंकी के उस एंड के ऊपर। अगर घर के बाहर जो पाइप पड़ा है ना, सरकारी पाइप जिसके अंदर पानी भरा पड़ा है, उसका डायमीटर ज्यादा होगा, प्रेशर उसके ऊपर ज्यादा होगा, प्रेशर उसके ऊपर ज्यादा होगा। हाँ, वहां पे डायमीटर ज्यादा है, प्रेशर ज्यादा होगा। टंकी का डायमीटर जो है वो बहुत छोटा सा है, वहां पे प्रेशर कम होगा। चलिए यार, अब यहां पे होपफुली आपको पॉइंट समझ में आ गया होगा। चलिए बस एक काम करते हैं यार, क्लास खत्म करने वाले हैं, बस एक पॉइंट बता दें। अगर वो ये बोले हाइपरटेंशन का क्या मतलब है भाई, हाइपरटेंशन का मतलब होता है कि sustained rise in blood pressure. अगर किसी का ब्लड प्रेशर जो है 140/90 प्लस चल रहा है, अगर किसी का ब्लड प्रेशर कॉन्टिन्यूअसली 140/90 चल रहा है, इसका मतलब बोलेंगे यार कि उसको हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है, उसका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है, यही तो है ना। और अगर बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर है तो वो हमारे तीन ऑर्गन को डैमेज करता है। किसको? ब्रेन को डैमेज कर सकता है, स्ट्रोक हो सकता है। अक्सर होता है ना कि जिसका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ होता है हेमरेज हो जाता है, ब्रेन हेमरेज बोलते हैं, ब्लड वेसल फट जाती है, ब्लड वेसल फट जाती है। यहां पे एच से हार्ट आ जाएगा। अगर कॉन्टिन्यूअसली यार हार्ट के ऊपर ब्लड का प्रेशर ज्यादा है तो फिर ये हार्ट की मसल में स्टिफनेस आ जाती है, कार्डियोमेगली भी हो सकता है, हार्ट एनलार्ज भी कर सकता है, मसल से ज्यादा काम करेंगे एनलार्ज कर सकती है यार। किडनी, किडनी में भी बढ़े हुए ब्लड प्रेशर से किडनी की ब्लड वेसल डैमेज हो सकती है, फिर वहां पे किडनी का काम इफेक्ट हो सकता है। तो ब्रेन, हार्ट, किडनी तीनों स्ट्रक्चर, इवन रेटिना भी डैमेज हो सकता है या और भी ऑर्गन डैमेज हो सकते हैं। यहां पे यार ये ब्रेन, हार्ट, किडनी तीन स्ट्रक्चर तो एटलीस्ट आपको याद रखना ही है। अब यहां पे एक चीज और भी है, आपने ऐसा सुना होगा कि अगर किसी का ब्लड प्रेशर ज्यादा है तो उसको बोलते हैं कि नमक नहीं लेना, उसको बोलते हैं नमक नहीं खाना भाई। और किसी का ब्लड प्रेशर कम है उसको बोल देंगे। वैसे तो ये कि अगर आपको पता हो कि हमारे खाने में नमक और हमारे खाने में चीनी, ठीक है, इन दोनों को बोलते हैं हम लोग व्हाइट पॉइजन, इनको बोलते हैं व्हाइट पॉइजन। नमक भी हमें नुकसान करता है, चीनी भी हमें नुकसान करती है, हमारे खाने में पता नहीं कहां से घुस गई। हाँ, अदरवाइज ये कि बहुत से लोग जो है बहुत कम सॉल्ट लेते हैं, हाँ बहुत कम चीनी लेते हैं, या फिर चीनी के हमारे पास ये और ऑल्टरनेटिव है, ब्राउन शुगर ले लेते हैं कुछ लोग, या फिर ये जीरो कैलोरी शुगर फ्री इस टाइप के ऑल्टरनेटिव सोर्सेज पे जाते हैं। चीनी और शुगर, ये नमक दोनों नुकसान करता है। अगर हम लोग अपने डॉग कैट की बात करें, अपने पेट्स की बात करें, उनके पास खाने में नमक चीनी नहीं है, उनके पास खाने में नमक चीनी नहीं है, और उनके खाने में नमक चीनी नहीं है, इसीलिए उनको सुना भी नहीं होगा कि यार उसके कुत्ते को यार हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम हो रही है यार, कभी सुना भी नहीं होगा कि उसकी बिल्ली को डायबिटीज हो गई यार। तो कुत्ते बिल्ली को आ रही है डायबिटीज, हार्ट अटैक और ये सब चीजें नहीं होती हैं। उसका रीजन यही है कि उनकी लाइफस्टाइल डिजीज नहीं होनी है, वो तो हमारी लाइफस्टाइल बिगड़ रही है, इसलिए हमें इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है। ब्राउन शुगर का मतलब बेटा ये मतलब चीनी का एक टाइप होता है जैगरी। ब्राउन शुगर मतलब जैगरी, अगर समझ पा रहे हो आप लोग। गुड़, अगर आपका गांव का बैकग्राउंड हो तो शुगर केन से जो रॉ शुगर बनती है उसका कलर ब्राउन होता है, इसलिए उसको ब्राउन शुगर बोलते हैं। ये मैं ड्रग्स वाली ब्राउन शुगर की बात नहीं कर रहा हूं, ये ड्रग्स वाली ब्राउन शुगर की बात नहीं हो रही है, समझ गए होंगे आप लोग। अनरिफाइंड शुगर, बिल्कुल ये अनरिफाइंड शुगर है जिसको हम लोग प्रोसेस नहीं करते हैं, वो अनरिफाइंड शुगर को ब्राउन शुगर बोल रहे हैं। चलिए यहां पे नमक का चक्कर बता दिया आपको क्या है भाई। तो वैसे तो ये कि ब्लड प्रेशर अगर मम्मी का बढ़ा होता है ना तो फिर किसी मशीन की जरूरत नहीं होती यार। मम्मी का ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है हमें ऐसे ही पता चल जाएगा, चल जाता है ना पता बच्चों, मम्मी के ब्लड प्रेशर के बढ़ने का पता चल जाता है, चल जाता है। अंशिका सिंह का सबसे पहले जवाब आया कि पता चल जाता है, यश को भी पता चल जाता है, करण को भी पता चल जाता है, मनीष को भी पता चल जाता है, यश शर्मा को भी पता चल जाता है, सैली पाटिल को भी पता चल जाता है, कनिष्का सचदेवा, गायत्री बलकटे, सबको पता चल जाता है कि मम्मी का ब्लड प्रेशर कब बढ़ता है। चलिए बच्चों ऐसे काम नहीं करने चाहिए कि मम्मी का ब्लड प्रेशर बढ़े, हम तो प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे बच्चे हैं, हाँ तो ये उनका ब्लड प्रेशर भी हमें कंट्रोल में रखना है। प्रचिता गांगुली, हाँ बिल्कुल यार, पापा का भी पता चल जाता है। नहीं यार बेटियां तो अक्सर ये मतलब पापा की लाडली होती हैं, हाँ मतलब डार्लिंग डॉटर, तो पापा का ब्लड प्रेशर बढ़ने का आप लोगों को नहीं पता चलता होगा यार, वो लड़कों को पता चलता होगा, आपके भाइयों को पता चलता होगा कि यार पापा का ब्लड प्रेशर कब बढ़ा हुआ है। चलिए खैर यहां पे यार सेशन एंड करें यार, है ना, काफी देर हो गई। हाँ मैं देख लूंगा टाइम कितना हो गया, एक घंटे ज्यादा ही हो गया होगा। चलिए ऑलमोस्ट एक ही घंटा यार, चलिए एक ही एक घंटे ज्यादा यार क्लास भारी हो जाती है, क्योंकि आप लोगों के और भी काम होते हैं, आप लोग अपने सेशंस हैं, आपकी क्लासेस हैं, और भी चीजें पढ़नी होती हैं। और सेशन के एंड में मैं एक चीज और आपको बता दूं कि मतलब जिन लोगों का इस साल बोर्ड के एग्जाम हो, टेंथ का या ट्वेल्थ का, या जिनका या NEET वगैरह का कोई एग्जाम अभी ड्यू है, तो फिर बड़े दिन से अवेटेड था कि रमेश पोखरियाल निशंक जो हमारे एचआरडी मिनिस्टर हैं, वो 10 पहले उन्होंने 3 तारीख दी थी कि वो 3 तारीख में कुछ अनाउंसमेंट करेंगे, फिर उन्होंने 10 तारीख दी कि यार 10 तारीख में कुछ अनाउंसमेंट करेंगे, लेकिन आज एक घंटा उन्होंने बोला भी, लेकिन उसमें भी कुछ कौन मतलब कॉन्क्रीट कुछ नहीं बताया। अभी भी अनसर्टेनिटी प्रिवेल कर रही है, अभी कुछ नहीं पता बोर्ड टाइम पे होगा नहीं होगा, अभी कुछ नहीं पता क्या जेई कब होगा, अभी कुछ नहीं पता NEET का एग्जाम कब होगा। तो ये सब डिजीज जो है इसके बारे में एक्चुअली कोई प्रिडिक्ट कर भी नहीं सकता, ये क्योंकि कम्युनिटी के बिहेवियर के ऊपर डिपेंड करेगी भाई। अगर हम लोग सड़कों पर निकलना शुरू कर दें बीमारी जल्दी से खत्म नहीं होगी ऑब्वियसली। हाँ, और वैसे तो ये है कि लॉकडाउन करके भी क्या हो गया।
तो अब ये ईश्वर से प्रार्थना ही कर सकते हैं हम लोग यार बीमारी खत्म हो और 21 में हम लोग जो है ठीक ठाक रहें। हाँ, कुछ तो सिचुएशन बताएगी, उसके लिए आप लोगों को मतलब टीवी या फिर आप लोग यार इसको वेट मत करिए, जो भी इंफॉर्मेशन आएगी आपको 2 मिनट में यहाँ पे डिलीवर कर दी जाएगी कि भैया ये डेट एग्जाम की है और पढ़ना शुरू कर दो। हम मई का टारगेट लेके पढ़ रहे हैं, हमें मई दिमाग में रखना है, अब बोर्ड वालों को मार्च दिमाग में रखना है, वो आगे पीछे हो जाए वो एक अलग चीज है, हम लोग रिलैक्स नहीं हो सकते, हमें तो टोस पे रहना ही पड़ेगा। ठीक है बच्चों, मिलेंगे अगले सेक्शन में, ठीक है, जब भी क्लास होगी, कल ही है शायद वैसे तो। चलिए गुड नाइट, शुभ रात्रि, शब्बा खैर, ठीक है, चलिए भाई गुड नाइट।